Hello and welcome to your channel AsTheyLikeIt. Indian history की सीरीज़ में आज हम आपके लिए लेके आए हैं 3rd Round Table Conference. इससे पहले लेक्चर में हमने देखा था कैसे हुआ था गांधी इरविन पैक्ट और कैसे सेकेंड राउंड टेबल कॉन्फ्रेंस भी फेल हुई थी। अगर वो लेक्चर्स आपने अभी तक नहीं देखे हैं तो इट इज़ रिक्वेस्टेड कि आप उसको एक बार देख लें ताकि ये टॉपिक कंटिन्यूटी में आपको अच्छी तरह समझ में आ पाए। गांधी इरविन पैक्ट हो जाने के बाद कांग्रेस और Gandhi ji second round table conference को अटेंड करने के लिए राज़ी हो गए थे। जनवरी 1931 में गांधी इरविन पैक्ट को किए जाने के लिए लॉर्ड इरविन ने सभी कांग्रेस लीडर्स को अनकंडीशनली रिहा कर दिया था। जब second round table conference fail हो गई और British prime minister Ramsay MacDonald ने एक अल्टीमेटम दे दिया कि अगर सारी पॉलिटिकल पार्टीज किसी अग्रीमेंट पर नहीं आती हैं तो वो कम्युनल अवार्ड घोषित कर देंगे। ऐसे में गांधी जी मायूस इंडिया लौट आए और ये डिसाइड किया गया कि सिविल डिसोबीडियंस मूवमेंट को दोबारा से लॉन्च किया जाएगा। लेकिन अब ब्रिटिश गवर्नमेंट काफ़ी प्रिपेयर हो चुकी थी और उसने सिविल डिसोबीडियंस मूवमेंट के लॉन्च होने से पहले ही गांधी जी और कांग्रेस के कई बड़े लीडर्स को अरेस्ट कर लिया। 3rd Round Table Conference हुई फ्रॉम नवंबर 1932 टू दिसंबर 1932 और इस पीरियड के बीच में गांधी जी और कई कांग्रेस के बड़े लीडर्स अरेस्टेड थे। तो ऐसे में इंडियन नेशनल कांग्रेस का 3rd Round Table Conference में पार्टिसिपेट करना नामुमकिन था। 3rd Round Table Conference को कांग्रेस ने अटेंड करने से मना कर दिया। साथ ही ब्रिटेन की लेबर पार्टी ने भी इस कॉन्फ्रेंस को अटेंड नहीं किया। टोटल मिला के अराउंड 46 डेलीगेट्स ने ही 3rd Round Table Conference को अटेंड किया। इन डेलीगेट्स में थे इंडियन प्रिंसली स्टेट्स के प्रिंसेस और दीवान्स, डिप्रेस्ड क्लासेस को बी आर अंबेडकर रिप्रेजेंट कर रहे थे। मुस्लिम लीग ने 3rd Round Table Conference को अटेंड किया था, हालांकि मोहम्मद अली जिन्ना इसका पार्ट नहीं थे। एंग्लो इंडियंस को रिप्रेजेंट कर रहे थे हेनरी गिडनी। विमेंस को इस कॉन्फ्रेंस में रिप्रेजेंट कर रही थी बेगम जहानारा शाहनवाज। वहीं इंडियन लिबरल्स को रिप्रेजेंट कर रहे थे तेज बहादुर सप्रू। आइए जानते हैं 3rd Round Table Conference में क्या Issues Discuss हुए। सेकेंड राउंड टेबल कॉन्फ्रेंस में कई सारी कमेटी सेटअप की गई थी, जैसे Lothian committee, Percy committee, Davidson committee. इनमें लोथियन कमेटी इंपॉर्टेंट है क्योंकि इसी ने रिकमेंड किया था कम्युनल अवार्ड। तो 3rd Round Table Conference में इन सब कमिटीज़ की रिपोर्ट को डिटेल में डिस्कस किया गया। इस कॉन्फ्रेंस की सबसे इम्पॉर्टेंट बात ये रही कि इस कॉन्फ्रेंस में मुस्लिम लीग ने कुछ पैम्फलेट सभी डेलीगेट्स को बांटी। मुस्लिम लीग काफ़ी समय से एक सेपरेट लैंड की बात कर रही थी, लेकिन इस पैम्फलेट्स में फर्स्ट टाइम एक कॉलेज स्टूडेंट चौधरी रहमत अली ने इस न्यू लैंड को नाम दिया पाकिस्तान फॉर मुस्लिम्स। इस इंसिडेंट को पाकिस्तान डिक्लेरेशन के नाम से भी जाना जाता है।
3rd Round Table Conference के बाद ब्रिटिश गवर्नमेंट ने मार्च 1933 में एक White Paper पब्लिश किया और यही White Paper बना basis of the new Indian Constitution. और इस तरीके से गवर्नमेंट ऑफ india एक्ट 1935 को इनैक्ट किया गया। तो दोस्तों, ये थी हमारी coverage regarding 3rd Round Table Conference। अगर ये वीडियो आपको पसंद आई है तो हमारे चैनल को लाइक एंड सब्सक्राइब करें। साथ ही इंस्टाग्राम और टेलीग्राम से जुड़ें, जहां की हम फ्री pdf और फ्री क्वेश्चन बैंक देते हैं। Thank you.